ओम श्यान्ती, 21 अगस्त 2024 के इश्वरिय महावाक्य, पहले सुनते हैं आज की मुरली से हुमबर्ग, बाबा ने कहा, बाप की याद के साथ साथ खुशी में रहने के लिए 84 के चक्र को भी याद करना है, स्वदर्शन चक्र फिराना है, खुदा को अपना सच्चा दोस्त बना तुम हो चैतन्य लाइट हाउस, तुम्हें सबको बाप का परीचर देना है, घर का रास्ता बताना है, डबल अहिंसक बनने के लिए क्रिमिनल आई को बदल सिविल आई बनानी है, हम आत्मां भाई-भाई हैं, यह अभ्यास करना है, आगे चल कर बहुतों को यह डारेक्शन मिलेगा, कि तुम ब्रह्मा कुमार कुमारियों के पास जाओ, तो तुमको यह वैकुंच का प्रिंस बनने का ज्यान देंगे, यह इशारा उन्हों को ब्रह्मा के साक्षातकार से मिलेगा, अक्सर करके ब्रह्मा और स्रिक्रश्न का ही साक्षातकार होता है, जैसे आदे में स स्तार सी, मुरली का सार, मीठे बच्ची, तुम हो चैतन्य लाइट हाउस, तुम्हें सब को बाप का परीचे देना है, घर का रास्ता बताना है, प्रशन, आगे चल कर कौन सा डारेक्षन और किस विधी से अनेक आत्माओं को मिलने वाला है, उत्तर, आगे चल कर भुखतों को यह डारेक्षन मिलेगा, कि तुम ब्रह्मा कुमार कुमारियों के पास जाओ, तो तुमको यह वैकुंठ का प्रिंस बनने का ज्यान देंगे, यह इशारा उन्हों को ब्रह्मा के साक्षातकार से मिलेगा, अक्सर करके ब्रह्मा और स्रिक्रिष्न का ही साक्षातकार होता है, जैसे आदी में साक्षातकार का पार्ट चला, ऐसे ही अंत में भी चलने वाला है ओम श्यान्ती रुहानी बाप बच्चों से पूछते हैं, सबसे तो नहीं पूछ सकते नलीनी बेटी से पूछते हैं कि यहां क्या कह रही हो, किसकी याद में बैठी हो, बाप की सिर्फ बाप की याद में बैठी हो या और भी कुछ याद है, बाप की याद से तो विकर्म विनाशोंगे, और क्या याद करती हो यह बुद्धी का काम है ना, हम आत्माओं को अपने घर जाना है, तो घर को भी याद करना है अच्छा और क्या करना है? क्या घर में जाकर बैठ जाना है? विश्णु को स्वदर्शन चक्र दिखाते है ना? उनका अर्थ भी बापने अब समझाया है स्वअर्थार्थ आत्मा को दर्शन हुआ 84 जन्मों के चक्र का तो वह चक्र भी फिराना पड़ी तुम जानते हो हम 84 का चक्र लगाकर घर जाएंगे फिर वहां से आएंगे सत्यूग में पार्ट बजानी फिर 84 का चक्र लगाएंगे विश्णु को कोई चक्र होता नहीं वै तो है सत्यूग का देवता विश्णु पूरी कहो या लक्षमी नारायन की पूरी कहो स्वर्ग कहो स्वर्ग में लक्षमी नारायन का राज्य था अगर राधे कृष्ण का राज्य कहते हैं तो ये भूल करते हैं राधे कृष्ण का राज्य तो होता नहीं क्योंकि दोनों अलग अलग राजाई के प्रिंस प्रिंसेज थे राजाई के मालीक तो फिर संवर के बाद बनेंगे तो यह जो विश्णु को चक्र दिया है यह चक्र है तुम्हारा तो यह जब बैठते हो तो सिर्फ शान्ती में नहीं बैठना है वर्सा भी याद करना है इसलिए यह चक्र है बाप कहते हैं तुम लाइठ आउस भी हो बोलता चलता लाइठ आउस हो एक आँख में है शान्ती धाम एक आँख में है सुख धाम दोनों को याद करना पड़ता है याद से तो पाप कटनी है घर को याद करने से घर में चले जाएंगे फिर चक्र को भी याद करना है ये सारे चक्र की नोलेज तुमको ही है चोरासे का चक्र लगाया है अब ये अंतिम जनम है मृत्यू लोग में नई दुनिया को कहा जाता है अमर लोग अमर अर्थार तुम सदैव जीते रहते हो तुम कभी मरते नहीं हो या तो बैठे बैठे अचानक मृत्यू हो जाती है बिमारिया होती है वा मरने का डर नहीं क्योंकि अमर लोग है तुम बुडे होते हो तो भी ज्यान है हम गर्व महल में जाकर प्रवेश करेंगी अभी जाते हैं गर्व जेल में वा तो गर्व महल होता है वहाँ पाप तो करते नहीं जो सजा भोगनी पड़े यहां तो पाप करते हैं जिस कारण सजा भोग कर बाहर निकलते हैं तो फिर पाप शुरू कर लेते हैं यह है पाप आत्माओं की दुनिया यहां तो दुखी होता है वहाँ दुख का नाम नहीं तो एक आँख में है शांती धाम, दूसरी आँख में है सुख धाम रखो बल तुम जनम जनमांत्र जब तब आदी करते आई हो प्रन्तु वह ज्यान तो नहीं है न, वह है भक्ती उसमें कोई युक्ती भी नहीं मिलती है कि तुम ऐसे सतो प्रधान बन सकती हो कोई भी नहीं जानती, बस सुना है स्रीकृष्ण भगवान वाज, देह सहित ये गीता के अक्षर हैं, जो पढ़कर सुनाती है ऐसे नहीं कहते कि तुम ऐसे बनो सिर्फ पढ़ते हैं भगवान ऐसे कहकर गया था जब आया था पतीतों को पावन बनानी सिर्फ गेता में परमपिता परमात्मा के बदले स्रीकृष्ण का नाम डाल दिया है अब स्रीकृष्ण तो रथी है ना, उनको रथ चाहिए क्या वे तो खुद देहधारी है, स्रीकृष्ण का नाम किसने रखा जैसे चटी होती है तो नाम सब के पढ़ती है बाब को तो सिर्फ शिव ही कहा जाता है तुम आत्माय जनम मरण में आती हो तो शरीर का नाम बदलता है शिव बाबा तो जनम मरण में आता नहीं, वे सदैव शिव ही है बिंदी जब लिखते हैं, तो कहते हैं शिव बिंदी आत्मा तो है बिलकुल सुक्ष्म आत्मा का अगर साक्षातकार होता, तो भी किसको समझ में नहीं आता देवी को देख खुश हो जाएंगे, अच्छा फिर क्या, प्राप्ती तो कुछ नहीं, अर्थ नहीं सिर्फ नोंदा भक्ती की दर्शन किया, तो उसमें ही खुश हो जाती है बाकि मुक्ती जिवन मुक्ती की तो बाती नहीं है, वह हैं सब भक्ति मार्ग, यहां यह हैं ज्यान मार्ग, यहां अक्सर करके साक्षातकार होता है ब्रह्मा का, फिर स्रिकृष्ण का होगा, कहेंगे इस ब्रह्मा के पास जाओ, तो तुम कृष्ण पूरी वावैकुंठ में जाएंगे लक्ष्मी नारायन का भी साक्षातकार हो सकता है ऐसे नहीं साक्षातकार हुआ माना सद्गती हो गई यह सिर्फ इशारा मिलता है यहां जाओ आगे चल बहुतों को साक्षातकार होगा डारेक्शन मिलेगा तुम्हारा त्रिमूर्ति भी अखबार में पढ़ता है ब्रह्मा कुमारियों का नाम भी पढ़ता है तो ब्रह्मा का ही साक्षातकार होगा कि इनके पास जाने से तुमको यह वैकुंच का प्रिंस बनने का ग्यान मिलेगा जैसे अरजुन को विश्नु का और विनाश्च का सा प्रक्षादकार हुआ बाप कहते हैं तुमको कमल फूल समान बनना है प्रंतु सथाई तो तुम नहीं रहते हूँ इसलिए अलंकार विष्णू को दे दिये हैं नहीं तो देवताओं को शंक आदे की दरकार है क्या मुख से सुनाने को शंक द्वहनी कहा जाता है कमल का राज भी बाप समझाते हैं, तुम ब्रामनों को इस समय कमल फूल समान बनना है, गदा है पांच विकारों रूपी माया को जीतनी की, बाप उपाय बताते हैं मामीकर्म याद करो, तो तुम्हारे विकर्म विनाशोंगे, श्रिमत पर चलकर पतित पावन बाप को याद करो, दूसरा तो कोई पतित पावन है नहीं, सिवाए एक बाप के, बाप कहते हैं मुझे बुलाते ही इसले हैं, कि हम सब को इस शरीर से चुड़ा कर पावन दुनिया में ले चलो, तो बाप ही आकर सब आत्माओं को पतित से पावन बनाते हैं, क्योंकि अपवित्र आत्माय तो घर में अत्वा स्वर्ग में जानी सकती हैं। बाप कहते हैं पवित्र बनना है तो मुझे याद करो। याद से ही तुम्हारे बाप करते जाएंगे। ये मैं गैरेंटी करता हूँ। बुलाते हैं हे पतित पावन आओ। हमको पावन बनाकर नई दुनिया में ले चलो। तो कैसे जाएंगे। कितनी सीधी बात बताते हैं। बाप की सहज नोलेज और सहज बात है। कहते हैं कामकाज करते हुए मुझे याद करो। बल नोकरी यादी करो, भोजन बनाओ, तो भी याद में रहकर। तो भोजन भी शुद होगा, इसलिए गाय जाता है। ब्रह्मा भोजन के लिए देवताओं को भी दिल होती है। ये बचियां भी भोग लेकर जाती हैं, तो वा मैफिल होती है। ब्रामनों और देवताओं का मेला लगता है। भोजन स्वेकार करने आती हैं। ब्रामन लोग जब भोजन पान करते हैं, तो भी मंत्र जबते हैं, ब्रह्मा भोजन की बहुत महिमा है, सन्यासी तो ब्रह्म को ही याद करते हैं, वहे हैं हद के सन्यासी, कहते हैं हमने घरबार मिलकेत आदी सब छोड़ा है, फिर अभी अंदर घुस पड़ते हैं, तुमारा ह बेहद का सन्यास तुम इस पुरानी दुनिया को ही भूल जाते हो तुमको फिर जाना है नई दुनिया में घर गृस्त में रहते बुद्धी में यह है कि अब हमको जाना है सुख धाम वाया शांती धाम शांती धाम को भी याद करना पड़े बाप को शांती धाम और सुख धाम को याद करते है यह हमारा बहुत जन्मों के अंत का जनम है 84 जनम पूरे हुए सुरे वन्शी से चंदर वन्शी फिर वैशे शुद्र वन्शी बनी वे लोग फिर कहते आत्मा सो परमात्मा आत्मा को कोई लेट छेप नहीं लगता क्योंकि आत्मा ही परमात्मा है बाप कहते हैं यह भी उन्हों का उल्टा अर्थ है बाप बैट हम सो का अर्थ समझाती है हम आत्मा परमपिता परमात्मा की संतान हूं पहले पहले हम स्वर्गवासी देवता थे फिर चंदरवन्शी छेत्रिय बनी, पचीसो वर्ष पूरा हुआ, फिर वैश्य शुद्रवन्शी विकारी बनी अब हम ब्रामण चोटी बनती हैं, यहां बैचे हैं, जैसे की 84 की बाजोली खेलती हैं यह बाजोली का भी ग्यान है, आगे तिर्थो पर जाते थे, तो भी ऐसे बाजोली करते निशान डालते जाते थे अबे तुम्हारा तो सच्चा तेर्थ है, शान्ती धाम और सुख धाम, तुम हो रुहानी पंडे, सब को राय देती हो, बाप को याद करो, तो शान्ती धाम चले जाएंगे सादू संत आदी सब शान्ती धाम में जाने के लिए मेहनत करती हैं, प्रन्तु जा कोई भी नहीं सकते, जाएंगे फिर सारा होल लोट एकठा, बाप ने समझाया है, सत्युग में तो बहुत थोड़े होती हैं, फिर वृद्धी होती जाती है, तो तुम हो स्वदर्शन चक क्रधारी, देवताई नहीं है, प्रन्तु इस्त में तुम्हारी माया के साथ यूदु चल रही है, उस लड़ाई में भी जिसको जोरदार समझते हैं, तो फिर उनके पास जाकर शरण लेते हैं, अभी तुम किसके शरण लेते हो, इस तरी पुरुष दोनों कहते हैं, हम शर साथू संथ तो एक नहीं है, अनेक भगवान हो जाती हैं, जो घर से रूठे वे भगवान, फिर बड़े-बड़े साहुकार, क्रोड़ पती जाकर, उनों के शिश्य बनते हैं, और मैफिल बनाती हैं, गंदे खान-पान की, तमो प्रधान मनुष्य हैं ना, हिंदूों को फ प्रंतु पतित बन गए हो, इसलिए अपने को देवता कहला नहीं सकती, वह धर्म ही प्रायलोप हो गया है, मनुष्य कितनी विकारी क्रीमिनल आई वाली हैं, एक मनिस्टर बाबा के पास आया था, बोला, हमारी तो क्रीमिनल आई जाती है, अब आप समझाती हैं, बच्चे सिविल आई बनो, जब तक क्रीमिनल आई जाती है, तब तक तुम पति थो, अपने को भाई-भाई समझो, तो वह क्रीमिनल दृष्टी उड़ जाएगी, हम आत्मा भाई-भाई हैं, एक बाब से वर्सा ले रहे हैं, आत्मा का तखत ये ब्रिकुटी है, इसको कहा जाता है अकाल तखत, अकाल आत्मा इस तखत पर विराजमान है, ये तो मिट्टे का पुतला है, सारा पार्ट आत्मा में ही भरा हुआ है, बाब कहते हैं, मैं पाँच जार वर्ष के बाद आता हूं, तुम बच्चों को वर्सा देनी, तुम जानते हो हम आई हैं, हेल्थ, वेल्थ, हैपीनेस का वर्सा लेनी, सत्यूंग में अथा धन मिलता है, तुम 21 पीड़ी देरता बनती हो, बुढ़ा पे बिगर कभी कोई मरेगा नहीं, या तो बैठे बैठे अचानक मर पड़ते हैं, गर्ब में अंदर भी मर पड़ते हैं, वा तो दुख का नाम नहीं होता, उनको क कहा जाता है सुख धाम रामराज्य, सत्यूंग में तो रामर होता ही नहीं, तो यह 84 का चक्र बुद्धी में तुमको याद रहेगा, बहुत खुशी रहेगी, तुम जानते हो हम नए विश्यों के अर्थार्ठ सत्यूंग के मालिक बनने वाली हैं, गीता में भी हे बच्चे, देह सईत दे के सब संबंदों को छोड़ो, अपने को आत्मा समश मामे कम याद करो, तुमारा सच्चा सच्चा खुदा दोस्त वहे है, अल्लाह अवल दिन का नाटक, हातम ताई का नाटक सब इस समय की है, अबे मनुश्य कितना माथा मारते रहते हैं, बच्चे कम पैदा हो, बेहद का बाप कितना कम कर देते हैं, सारे विश्य में सत्यूग में नो लाख आबादी जाकर रहती है, बाकि इतने करोड़ों मनुश्य होते ही नहीं, सब मुक्ती धाम, शांती धाम में चले जाएंगे, यही तो करामात की बात है ना, एक देवी देवता धर का फाउंडेशन लगा कर, बाकि सब विनाश कर देती हैं, यह 84 का चक्र अच्छी रिती बुद्धी में बिठाना है, यह है स्वदर्शन चक्र, बाकि चक्र से कोई का गला आदी नहीं काटना है, शास्त्रों में फिर स्रीकृष्ण के लिए हिंसक बातें लगा दी हैं, सब को स्वदर्शन चक्र से मारा, यह भी गलानी हुई ना, कितना हिंसक बना दिया है, तुम डबल अंसक बनती हो, काम कटारी चलाना यह भी हिंसा है, देवताओं को तो पवित्र कहा जाता है, योग बल से जबकि विश्व के मालिक बन सकती हो, तो योग बल से बच्चे पैद काना शरीर छोडेंगे, और गोल्डन स्पून इन माउथ, तुम भी समझते हो, हम अमर लोक में जनम लेंगे, तो गोल्डन स्पून इन माउथ होगा, गरीब प्रजा भी चाहेना, दुख की कोई भी बात होती ही नहीं है, प्रजा के पास थोड़ी इतना धनमाला दी होता ह बाकी हाँ, सुख होगा, आयो बड़ी होगी, राजारानी साहुकार प्रजा सब चाहेना, अच्छा, मीठे मीठे सिकिलदे बच्चों प्रती, मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुट मॉर्निंग, रुखानी बाप की रुखानी बच्चों को नमस्ते, हम रुखानी बच्चों की रुखानी बाप दादा को याद प्यार, गुट मॉर्निंग और नमस्ते इची, दहाना के लिए मुख्य सार, पहला पोइंट, बाप की याद के साथ साथ, खुशी में रहने के लिए, 84 के चक्र को भी याद करना है, स्वदर्शन चक्र फिराना ह खुदा को अपना सच्चा दोस्त बनाना है, दूसरा पोइंट, डबल अहिसक बनने के लिए, क्रिमिनल आई बदल सिविल आई बनानी है, हम आत्मा भाई भाई हैं, यह अभ्यास करना है, वर्दान, सर्व शक्तिमान बाप को कंबाइंड रूप में साथ रखने वाले, सफ सफलता मूरत भव, विस्तार, जिन बच्चों के साथ सर्व शक्तिमान बाप कंबाइंड है, उनका सर्व शक्तियों पर अधिकार है, और जा सर्व शक्तियां है, वहाँ सफलता ना हो, यह असंबव है, यदि सदा बाप से कंबाइंड रहने में कमी है, तो सफलता भी कम होत सदा साथ निभाने वाले अविनाशी साथी को कंबाइन रखो तो सफलता जनमसिद अधिकार है क्योंकि सफलता मास्ट्र सरवशक्ति मान के आगे पीछे घूमती है स्लोगन सचे वैस्णव वहे हैं जो विकारी रूपी गंदगी को छूते भी नहीं अच्छा ओम शान्ती